Words like a loaded pistol by Sam Leith. पहला सबक, सभी भाषण कला का इस्तेमाल करते हैं, इससे बचना नामुमकिन है। हम सभी ऐसे खतरनाक लोगों से परिचित हैं जिन्हें ताकत और इन्फ्लुएंस रेशनल आर्गुमेंट्स करके नहीं बल्कि चालाक और भावुक भाषण देकर मिली है। हिटलर और लेनिन समेत कई देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति ऐसे ही लोगों के उदाहरण हैं। हालाँकि ये सच है कि भाषण कला का गलत इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि कई बार होता भी है, पर फिर भी ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से लेकर हमारे इंसानी अतीत तक को समझने में काफ़ी अहम भूमिका निभाती है। भाषण कला शब्द सुनते ही आपको नेताओं के झूठे और वास्तविकता से परे भाषण याद आते होंगे, पर सच ये है कि भाषण कला का इस्तेमाल हम सब करते हैं। भाषण कला लिखे हुए या बोले हुए शब्दों से किसी को इन्फ्लुएंस करने की कला को कहते हैं। इसीलिए हम चाहे भाषण कला को कितनी भी पुरानी और धोखा देने वाली कला कहें, सच तो ये है कि ये बोलते समय हम भी भाषण कला का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। आप भाषण कला की वजह से ही अपने दोस्तों और जॉब इंटरव्यूअर से अलग-अलग तरह से बात करते हैं। आप खुद से ही पूछिए कि कितनी बार आप बिना किसी को इन्फ्लुएंस करने के मकसद से भाषा का इस्तेमाल करते हैं। भाषण कला के इस्तेमाल से बचना मुश्किल है क्योंकि शब्दों की मदद से ही कम्युनिकेशन यानी जानकारी का आदान प्रदान हो पाता है और कोई भी जानकारी, चाहे वो इमोशनल, साइंटिफिक या फैक्चुअल हो, हमारी भावनाओं और विचारधाराओं पर असर डालती है। मौजूदा दौर की राजनीति में भी भाषण कला के इस्तेमाल से बचना नामुमकिन है, फिर भी इसे नीची नजरों से देखा जाता है। उदाहरण के लिए ओबामा के बारे में ये कहा गया था कि वो हवा में बातें करते हैं और सिर्फ बड़ी-बड़ी बातें बोलते हैं। उनके आलोचकों का मानना था कि ओबामा के पास बोलने के अलावा और कोई खास गुण नहीं है। देखा जाए तो ये बोलते समय उनके आलोचक भी भाषण कला का ही इस्तेमाल कर रहे थे। कोई भी नेता जब किसी दूसरे नेता पर सिर्फ भाषण देने का इल्जाम लगाता है तो असल में ये नेता खुद भाषण कला का इस्तेमाल कर रहा होता है। सच ये है कि जो लोग भाषण कला की आलोचना करते हैं वो भी किसी न किसी तरह से इसका इस्तेमाल करके ही ऐसा कर पाते हैं। इंसान का अतीत और इंसानियत को समझने के लिए हमारा भाषण कला को समझना बहुत ज़रूरी है। भाषा की मदद से ही इंसानों का विकास मुमकिन हुआ है। जहाँ भाषा है वहाँ भाषण कला भी है। इसीलिए ये मानना गलत नहीं होगा कि जहाँ कहीं भी इंसान है वहाँ भाषण कला भी होगी। वास्तव में वेस्टर्न सिविलाइजेशन में भाषण कला का बहुत योगदान रहा है। ये योगदान अच्छे और बुरे दोनों तरह के हैं, क्योंकि लोकतांत्रिक सरकारें सही ढंग से काम करने के लिए भाषण और बहस पर आधारित रहती हैं और समाज जिन कानूनों का पालन करता है वो केवल कुछ कानूनी शब्द ही हैं।
कई बार शब्दों का इस्तेमाल शांतिपूर्ण तरीके से विरोध करने के लिए भी किया गया है। जीसस को दूसरे के साथ शांति से बात करने के लिए क्रॉस पर चढ़ाया गया था। किसी ने उन पर खतरनाक विचारों को फैलाने का आरोप लगाया, लेकिन उन्होंने सम्राट को कभी कोई धमकी नहीं दी। यही बात मार्टिन लूथर किंग जूनियर के शांतिपूर्ण एक्टिविज्म पर भी लागू होती है। दूसरी तरफ सभी तानाशाही सरकारें शब्दों को प्रोपेगेंडा की तरह इस्तेमाल करते हैं। हिटलर को सत्ता सिर्फ बल से नहीं मिली थी, बल्कि अपनी बातों से जर्मनी के असंतुष्ट लोगों के दिल को जीत कर मिली थी। हिटलर भाषण कला की मदद से ही जर्मनी का लीडर बना था। भाषण कला को कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। ये आपको ये समझने में मदद करती है कि लोग असल में आपसे क्या चाहते हैं और वो किस तरह से आपसे उसे पाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि अक्सर लोग भाषण कला का इस्तेमाल अपनी इच्छाएँ पूरी करने के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए मिलिट्री को जोश दिलाने के लिए नेता अक्सर उन्हें लोगों को सुरक्षित रखने की ज़रूरत और उन्हें दुश्मनों से बचाने की बात करते हैं। दूसरा सबक, प्रभावशाली भाषण कला की शुरुआत अपने तर्कों को पहचानने और उसे साबित करने के तरीकों को सोचने से होती है। अरस्तु ने अपनी किताब रेटोरिक में भाषण कला को पाँच भागों में बांटा है। पहले भाग का नाम इन्वेंशन है, यानी ये सोचना कि आप किसी भी दिए गए विषय पर क्या बोल सकते हैं। इन्वेंशन भाषण कला का वो हिस्सा है जिसमें आप जो भी साबित करना चाहते हैं उसे अच्छे से परिभाषित करते हैं और उन तर्कों के बारे में सोचते हैं जो आपकी बातों को मनवाने या साबित करने में मदद कर सकते हैं। अक्सर अपनी बात को मनवाने या साबित करने के कई तरीके होते हैं, पर आपको वो तरीका चुनना चाहिए जो आपके ऑडियंस के साथ मेल खाए। ऐसा करने के लिए आपको अपनी ऑडियंस की लाइफ फिलोसॉफी, प्रेजुडिसेस और डेमोग्राफिक का पता होना चाहिए। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपको अलग-अलग ऑडियंस को अपना कॉन्फ्लिक्ट रेसोल्यूशन मेथड अपनाने के लिए मनाना है। अब अगर आपके ऑडियंस में बहुत सारे मैनेजर्स हैं तो आपको इस बात पर जोर देना चाहिए कि आपका मेथड कितना प्रभावशाली है और किस तरह से ज़्यादा समय बचाता है। पर अगर आप एचआर के लोगों से बात कर रहे हैं तो आपको इस बात पर जोर देना चाहिए कि कैसे आपका मेथड दो पार्टीज को एक दूसरे से अच्छे से बर्ताव करने में मदद कर सकता है। अब जब आप समझ चुके हैं कि आप कौन सी बातें मनवाना या साबित करना चाहते हैं और ऐसा करने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या हो सकता है? अब आप ऐसा करने के लिए परसुएशन के थ्री मोड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। परसुएशन का पहला मोड है एथॉस। ये बोलने वाले की अथॉरिटी और उसके खुद को पेश करने के तरीके से जुड़ा है। उदाहरण के लिए, जब एफ कैनेडी ने जर्मन भाषा में इच बिन एंड बर्लिनर यानी मैं एक बर्लिनर हूँ कहा था, तब वो जर्मन ऑडियंस का ध्यान खींचने के लिए एथॉस का ही इस्तेमाल कर रहे थे। परसुएशन का दूसरा मोड लोगोस है। इसमें बोलने वाला व्यक्ति अपने लॉजिक और तर्कों पर ध्यान देता है। पर यह बात याद रखना जरूरी है कि तरह तरह की सभ्यताओं के लिए अलग अलग तरह के तर्कों का इस्तेमाल करने की जरूरत होती है। तीसरा सबक, स्टाइल, मेमोराइजेशन और डिलीवरी। अरस्तु के पांच भागों में बांटे गए ढांचे के आखिरी हिस्से हैं। आप जो बात कहते हैं वो महत्वपूर्ण है, पर वही सब कुछ नहीं है। आपके आर्ग्यूमेंट का स्टाइल यानी आपके तर्क करने का तरीका भी बहुत ज़रूरी है। असल में लोग आपकी बात मानेंगे या नहीं मानेंगे, ये बहुत हद तक आपके आर्ग्यूमेंट के स्टाइल पर निर्भर करता है। आपके आर्ग्यूमेंट में प्रभावशाली स्टाइल को इस्तेमाल करने के लिए आपको अपनी ऑडियंस को अच्छे से समझने की ज़रूरत है। ऐसा इसीलिए क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो किस तरह की बातों पर कैसी प्रतिक्रिया देंगे। आप अपने आर्ग्यूमेंट में शेक्सपियर की तरह मीठी बातें बोल सकते हैं, पर ऐसा नहीं करने में ही भलाई है। ऐसा इसीलिए है क्योंकि आजकल लोगों को ज़्यादा चिकनी चुपड़ी बातें पसंद नहीं आती और वो इसे नीची नज़रों से देखते हैं। अब लोग उनकी बातों पर जल्दी भरोसा नहीं करते हैं जो उनसे बहुत ज़्यादा मीठी बातें करते हैं। ज़्यादा परसुएसिव बनने के लिए आपको सीधी और आसान भाषा का ईमानदारी से इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी बातें दिखावटी नहीं लगेंगी। याद रखिए, इस तरह से सीधी और आसान भाषा में बात करना भी भाषण कला का ही एक हिस्सा है। इस पर कोई भी प्रैक्टिस करके मास्टरी हासिल कर सकता है। इसमें नेचुरल स्किल्स की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर उच्च दर्जे के वक्ता और लेखक जैसे कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा हाई और लो दोनों तरह के स्टाइल का इस्तेमाल करना जानते थे और इन्हें अच्छे से अपनी भाषण कला में इस्तेमाल करते हैं। अगर आप अपनी स्पीच में छोटे छोटे सटीक वाक्यों के साथ कुछ डिटेल स्टेटमेंट्स का भी इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्पीच बहुत ज़्यादा परसुएसिव बन जाएगी। आपकी स्ट्रेटेजी चाहे कितनी भी अच्छी हो, ये मेमोराइजेशन और डिलीवरी के बिना अधूरी है। अक्सर दो एक्टर्स जब एक ही रोल के एक ही डायलॉग्स बोलते हैं तो भी उनके परफॉर्मेंस का ऑडियंस पर अलग अलग प्रभाव पड़ सकता है। उदाहरण के लिए हो सकता है कि एक एक्टर अपने डायलॉग को बोलते समय हकलाने लगे और दूसरा एक्टर उन्हीं लाइंस को इतने अच्छे से बोल दे कि जैसे कि वो उसके अपने खुद के विचार हों। मेमोराइजेशन और डिलीवरी भी आपकी ऐसा करने में मदद कर सकते हैं। बदकिस्मती से लोगों के लिए भाषण कला के ये आखिरी हिस्से बहुत ज़्यादा मुश्किल और डरावने हिस्से हैं। कुछ लोगों को मेमोराइजेशन और डिलीवरी की चिंता से स्टेज फ्राइट यानी स्टेज पर बोलने से डर हो जाता है। कभी कभी इन लोगों का दिमाग पूरी तरह से ब्लैंक भी हो जाता है। पर आपके पास मेमोराइजेशन और डिलीवरी की कला को सीखने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आपको तब तक प्रैक्टिस करनी है जब तक कि जो भी आप बोलना चाहते हैं वो आपके दिमाग में अच्छे से बैठ ना जाए। ये प्रभावशाली रूप से बोलने का सबसे अच्छा तरीका है। भाषण कला का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल राजनीतिक और न्यायिक क्षेत्रों में होता है। दृश्य एक खिलौने की दुकान। सेंटर स्टेज, एक बच्चा अपने माता पिता से कोई बहुत महँगा खिलौना खरीदने की जिद कर रहा है। ये दृश्य राजनीतिक भाषण कला का एक प्रमुख उदाहरण है। अब हम समझेंगे कि ये कैसे काम करता है। राजनीतिक भाषण कला का मकसद सुनने वाले लोगों को किसी खास काम को करने के लिए मनाना होता है। आमतौर पर राजनीतिक भाषण कला में ये तर्क दिया जाता है कि इस काम को करने से लोगों का फ़ायदा होगा या ये काम करना नैतिक रूप से ज़रूरी है। कभी कभी किसी काम को करने के पक्ष में ये दोनों तर्क साथ में दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए, बच्चा अपने माता पिता से वादा कर सकता है कि यदि वो उसे पाँच हज़ार की इलेक्ट्रॉनिक कार खरीद कर देते हैं तो वो बहुत अच्छा व्यवहार करेगा। या ये कहकर कि उसके सभी दोस्तों के पास ये खिलौने पहले से ही हैं, वो दुनिया में बराबरी की ज़रूरत पर अपने तर्क दे सकता है। इसी तरह राजनीतिक उम्मीदवार भी लोगों के समर्थन और उनके वोट लेने के लिए तर्कों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन राजनीतिक भाषण कला के अलावा भी भाषण कला के कई रूप हैं। इसमें जुडिशल या फोरेंसिक भाषण कला बहुत प्रसिद्ध है। ये कोर्टरूम की भाषण कला है। इसमें तर्कों का इस्तेमाल इंसाफ पाने के लिए किया जाता है। इसमें हम पता लगाते हैं कि अतीत में क्या हुआ था और उसकी मदद से हम जानते हैं कि कौन सी घटना सच में हुई थी और कौन सी घटनाएँ झूठी हैं जो कभी असलियत में नहीं घटी। इसकी मदद से किसी भी व्यक्ति को दोषी या निर्दोष साबित किया जा सकता है। कुल मिलाकर भाषण कला हमारे चारों ओर मौजूद है। अगर आप एक प्रभावशाली कम्युनिकेटर बनना चाहते हैं तो इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि अरस्तु ने कहा है, आपको अपने लिखित और बोलकर दी जाने वाली स्पीच में हर पहलू पर मास्टरी हासिल करनी चाहिए। इसमें आपके स्पीच का टोन, स्ट्रक्चर, वर्ड चॉइस और डिलीवरी भी शामिल है।